हेलो, तो आज हम पढ़ेंगे अम्ल वर्षा के बारे में कि अम्ल वर्षा क्या है। अम्ल वर्षा को इंग्लिश में Acid Rain बोला जाता है, ठीक है। वैसे तो हम ये जानते हैं कि सामान्यतः जो वर्षा का जल होता है उसका pH मान कितना होता है, उसका pH मान होता है सात, ठीक है। हम ये जानते हैं कि जो वर्षा का जल होता है उसका pH मान कितना होता है, सात होता है, ठीक है। लेकिन यदि वर्षा के जल का pH मान क्या हो, सात से कम हो, यदि वर्षा का जल का pH मान सात से कम होता है उस केस में हम क्या बोलते हैं, अम्ल वर्षा बोलते हैं। उस केस में वर्षा के जल को क्या बोलते हैं, क्या बोलेंगे, अम्ल वर्षा बोलेंगे, ठीक है। अब pH मान क्या है, तो pH मान जो होता है किसी विलयन की अम्लता और क्षारकता मापने का क्या है, एक पैमाना है, जिसको क्या बोला जाता है, pH पैमाना बोला जाता है, ठीक है। अब भाई कोई विलयन कितना अम्ल है और कितना क्षार है कैसे पता चलेगा, है ना, तो उसको भी तो मापने का एक पैमाना होना चाहिए। इसलिए वैज्ञानिकों ने एक पैमाना तैयार किया गया, उसका नाम क्या पड़ा, pH, ठीक है। तो इस pH पैमाने के द्वारा ही किसी भी विलयन की अम्लता और क्षारकता मापा जाता है। इस pH पैमाने का एक निश्चित मान है, वो है एक से चौदह तक होता है इसका मान। जैसे कि हम दूरी को किलोमीटर मीटर से मापते हैं, है ना, हर चीज़ का एक मात्रक होता है, उसी प्रकार से अम्ल और क्षार को मापने का एक मात्रक है जिसे pH मान बोला जाता है। इसका मान एक से चौदह तक होता है, ठीक है। यदि किसी विलयन का pH मान सात आता है, देखो एक से चौदह का बीच कौन होगा, सात, तो, तो यदि किसी विलयन का pH मान सात हो, यदि उसका मान सात आ रहा हो, उस केस में उस विलयन को क्या बोलेंगे, उस विलयन को बोला जाएगा उदासीन। उस विलयन को क्या बोला जाएगा, उदासीन बोला जाएगा, ठीक है। न्यूट्रल, इंग्लिश में उसको क्या बोलेंगे, न्यूट्रल बोलेंगे। यदि, यदि किसी विलयन का pH मान सात से कम आता है, उस केस में उसको क्या बोला जाएगा, एसिड। यदि सात से कम होगा तो एसिड, यदि सात से ज़्यादा होगा तो उस केस में उसको क्या बोलेंगे, बेस यानी क्षार बोला जाएगा। अब देखो, अब सात से कितना कम, देखो जितना कम होता जाएगा सात से उतना ही उस विलयन की अम्लता बढ़ती जाएगी, ठीक। सात से किसी विलयन का pH मान जितना कम होता जाएगा उतना उस विलयन की अम्लता बढ़ती जाएगी। उसी प्रकार सात से यदि pH मान बढ़ता जाएगा, जितना बढ़ता जाएगा उतना उसका पी उसका जो क्षार है वो क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। कहने का मतलब यदि आठ है, किसी विलयन का pH मान आठ है और किसी विलयन का pH मान क्या है, नौ है, तो क्या समझेंगे, इस आठ वाले का जो होगा pH मान यदि आठ है तो इसमें उस विलयन की क्षारकता कम होगी, किसकी अपेक्षा, नौ की, क्योंकि नौ ज़्यादा है, ठीक है, मतलब उस विलयन की क्षारकता इस वाले में ज़्यादा होगी, ठीक है। उसी प्रकार यदि किसी विलयन का पीएच मान दो है और किसी विलयन का पीएच मान तीन है, मतलब कौन ज़्यादा खट्टा होगा, कौन ज़्यादा अम्ल होगा, ये वाला दो वाला ज़्यादा अम्ल होगा और इस वाले में कम अम्ल होगा, ठीक है। इस प्रकार से किसी भी विलयन का पीएच मान मापा जाता है। तो यदि हम जानते हैं कि यदि किसी भी मतलब जो वर्षा है अम्ल वर्षा है, तो यदि वर्षा का जल जो है सात से क्या हो, कम होगा, तो वो वर्षा कैसी कहलाएगी, कौन सी वर्षा कहलाएगी, वो वर्षा अम्ल वर्षा कहलाएगी। अब ये अम्ल वर्षा होता कैसे है, क्यों होता है, ये अम्ल वर्षा बना कैसे, इन सब के बारे में आइए डिटेल से समझते हैं, ठीक है। तो देखिए मैं इसको डायग्राम के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। असल में जो अम्ल वर्षा होती है वो मुख्यतः प्रदूषण के कारण ही होती है। इसका मुख्य कारण क्या है, प्रदूषण। देखो भाई, वायुमंडल में उपस्थित गैसों के विलय होने के कारण उस जल के पीएच मान में क्या हो जाती है, कमी। वायुमंडल में बहुत सारी गैसें क्या हो रही है, विलीन हो जाती है। जैसे कि वाहनों से निकलने वाली धुआं है, कल कारखानों से निकलने वाली गैस है, ठीक है, कल कारखानों से एस ओ टू गैस निकलती है, एन ओ टू निकलती है, ठीक है, और वाहनों से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, सब जहरीली गैसें हैं। तो इन सभी ईंधनों के जलने से उत्पन्न जो जो प्रदूषित गैसें हैं ना, वो जब वायुमंडल पे जाती है तो वायुमंडल पे जाने जाते, जब ये वायुमंडल पे जाती है तो वर्षा क्या है, वर्षा में क्या है, एच टू ओ है, वर्षा में क्या है, एच टू ओ, जल है, जल का सूत्र होता है एच टू ओ। तो वही वर्षा के जो जल है इन प्रदूषित गैसों से मिल जाती है, इन प्रदूषित गैसों के साथ क्या कर लेती है, क्रिया कर लेती है, इनके साथ मिल जाती है और मिलने पर क्या बनाती है, एक प्रोडक्ट बनाती है, और वो प्रोडक्ट कैसा होता है, अम्ल होता है। उस प्रोडक्ट का जो प्रकृति होता है वो कैसा होता है, अम्ल होता है। आप जानते हैं H two S O four, इसकी प्रकृति कैसी होती है, एसिड होती है, इसका नाम क्या है, सल्फ्यूरिक अम्ल है। एच एन ओ थ्री, इसका नाम है नाइट्रिक अम्ल है। तो जब S O two S two O के साथ मिला तो ये क्या बनाया, H two S O four बनाया, और जब N O two S two O के साथ मिला तब ये क्या बनाया, एच एन ओ थ्री बनाया। तो इस प्रकार से क्या होती है, प्रदूषित गैसों का जल के साथ क्रिया करके अम्ल बनाना, और वही अम्ल फिर वही जो होती है वर्षा के रूप में क्या होती है, हमारी पृथ्वी पे गिरती है वर्षा के रूप में, ठीक है। इसी को क्या बोला जाता है, अम्ल वर्षा बोला जाता है, ठीक है। अब ये अम्ल वर्षा देखो, अम्ल वर्षा के कारण क्या क्या हानियां हो रही है। जो इमारतें हैं जैसे कि ताजमहल, उसका क्षरण हो रहा है, पेड़ पौधे पे इसका नुकसान पड़ता है, ठीक है, इनकी पत्तियां पीली होकर झड़ जाती है। और यदि ये नदी नाले पे जाएं तो वहाँ के पानी को क्या कर देती है, प्रदूषित कर देती है, जिससे उसमें रहने वाले जीव जंतु पर इसका दुष्प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये अम्ल वर्षा के ये सभी दुष्प्रभाव हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि अम्ल वर्षा क्या है, अम्ल वर्षा बनी कैसे, ठीक है, और इसका जनजीवन पर क्या प्रभाव पड़ती है, ठीक। तो आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर और लाइक ज़रूर करें, ठीक। Thank you.